Hello everyone, welcome to our YouTube channel Technical Society. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो यार आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जैसा आप सभी को पता है कि अभी साइबर क्राइम के बहुत सारे केसेस आ रहे हैं, ठीक है, और बहुत ज़्यादा फ्रॉड भी अभी हो रही हैं, ठीक है। और इसमें से एक फ्रॉड होता है कि जब आप अपना Sim लेने जाते हैं तो आप अपने aadhar card से जब Sim लेते हैं तो आपका थंब वहां पे लगाते हैं, ठीक है। अब आपका थंब दो बार लगा दिया जाता है और आपको पहला वाला जो थंब आपने लगाया ना उसके नाम पे तो आपको एक Sim मिल जाता है, लेकिन जो दूसरी बार आपका थंब लगवाते हैं उस पे क्या करते हैं, वो ब्लैक में आपके नाम पे एक Sim निकाल देते हैं और वो ले जाके दूसरों को बेच देते हैं। अब अब वो ये Sim जिसे बेचेंगे वो अगर कोई भी गलत काम करता है तो वो Sim किसके नाम पे है, आपके नाम पे है। तो अगर पुलिस जब चेक करेगी तो उस टाइम पे जब पता चलेगा कि ये Sim आपके नाम पे है तो आपको जेल भी जाना पड़ सकता है और आपको जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। तो चलिए हम आपको बताने वाले हैं कि इस चीज से आप कैसे बच सकते हैं और आप कैसे देख सकते हैं कि आपके नाम पे कितने सारे Sim चल रहे हैं, ठीक है, या आपके aadhar card पे कितने सारे Sim अभी एक्टिवेट हैं। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो। लेकिन आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई वीडियो हम आपके लिए बनाते रहते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने क्रोम को खोल लेना है, ठीक है। अगर आप मोबाइल का यूज कर रहे हैं तो आप अपने मोबाइल में अपने ब्राउजर को खोल लीजिए, अपने गूगल को खोल लीजिए और आपको अपने क्रोम में टाइप करना है TAFCOP, ठीक है। उसके बाद आपको एंटर क्लिक करना है, ठीक है, और उसके बाद आपको अपने पहले वेबसाइट को खोल लेना है। जैसे आप अपना पहला वेबसाइट खोलेंगे, ठीक है, ये देखिए ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का वेबसाइट है, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन का है। अब अगर आप सिटीजन सेंट्रिक सर्विस में आते हैं तो आपको यहाँ पे बहुत सारा सर्विस मिल जाएगा, लेकिन हम आज एक सर्विस के बारे में बात करने वाले हैं, वो क्या है, TAFCOP। अब आपको क्या करना है कि आपके पास जो Sim है, ठीक है, वो आपके आधार नंबर से जुड़ी हुई है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, उस नंबर को डाल देना है, ठीक है। जो कि जो भी Sim आपके आधार से ली गई है, ठीक है, और जो Sim आपके पास है उसको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे ये कैप्चा भर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको भर के दिखाता हूँ, then आगे का मैं प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। आपको यहाँ पे वैलिड कैप्चा के ऊपर क्लिक करना है। ये मेरा वैलिड नहीं था तो इसलिए यहाँ पे एरर आ गया, तो मैं यहाँ पे वैलिड कैप्चा यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है, और फिर मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पे वैलिड कैप्चा डालिए, ठीक है। तो उसके बाद आपका ओटीपी आ जाएगा, तो आपके फोन पे ओटीपी आ जाएगा, तो आपको क्या करना है, अपने फोन के से ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। तो मेरा यहाँ पे ओटीपी आ गया है, तो मैं अपने ओटीपी को यहाँ पे डाल देता हूँ। तो मैं यहाँ पे अपने ओटीपी को डाल देता हूँ अपने फ़ोन से देख के। तो यहाँ पे मैं अपना ओटीपी डाल दिया। Then आपको क्या करना है, लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। लॉगिन के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे मेरा नंबर आ गया, ठीक है। तो जो मेरा नाम है, ठीक है, और जो मेरा aadhar card है उसके ऊपर एक ही Sim यहाँ पे एक्टिवेट है, ठीक है, एक ही Sim निकाला गया है, इसलिए यहाँ पे एक एक Sim आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। अगर आपके aadhar card number पे अगर पांच छह Sim निकाला होगा तो यहाँ पे पांच छह Sim आपको दिखाई देंगे, ठीक है। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, अगर Sim का ये आप यूज करें तो आप रिक्वायर्ड के ऊपर क्लिक करिए, ठीक है। उसके बाद रिपोर्ट कर लीजिए। अगर आप ये Sim को लिए थे पहले, ठीक है, लेकिन आप क्या करें, इसको यूज नहीं कर रहे हैं तो आप not required के ऊपर क्लिक करिए, रिपोर्ट कर लीजिए।
अगर ये नंबर आपका नहीं है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, नॉट माई नंबर के ऊपर क्लिक करना है और आपको रिपोर्ट कर देना है। उसके बाद ये क्या करेंगे कि ये Sim को बंद कर देंगे, ठीक है। अब आपके पास अगर पांच छह नंबर है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ऐसे चेक कर लेना है, ठीक है। ये तो मेरा एक ही नंबर है, ये मेरा पर्सनल नंबर है, तो इसको मैं रिपोर्ट नहीं कर सकता हूं, ठीक है। अगर आपका पांच छह नंबर होगा तो आपको इसके ऊपर चेक करना है, देन उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट करना है और रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करके रिपोर्ट कर देना है, ठीक है, अगर आपका वो नंबर नहीं है तो, ठीक है। इससे क्या होगा कि उस नंबर को यहाँ पे बंद कर दिया जाएगा, ठीक। तो ऐसे आप क्या कर सकते हैं, अपने घर के सारे मेंबर का यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि उनके aadhar card पे जितने नंबर चल रहे हैं वो उनका ही नंबर है या नहीं है, ठीक है। आ, तो ऐसे करके आप चेक कर सकते हैं कि आपके नाम पे कितने सारे नंबर चल रहे हैं, ठीक है, और आप इस फ्रॉड से बच सकते हैं, ठीक है। अभी ये बहुत ज्यादा सिक्योर वेबसाइट है, तो यहाँ पे आपको बोलता है कि आपका सेशन एक्सपायर होने वाला है, तो आपको नो कैंसिल इट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इससे आपका जो सेशन है वो थोड़ा सा एक्सटेंड हो जाएगा, ठीक है। आई होप आज की वीडियो आपके लिए थोड़ा बहुत नॉलेजेबल हुई होगी। तो अगर आपको थोड़ा बहुत इंफॉर्मेशन मिला होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.